यह कहानी एक छोटे से गाव में रहने वाले एक गरीब किसान की है, जिसका नाम रामू है. रामू का पूरा परिवार कृषि पर आधारित था, और उनकी मुख्य आय खेती से ही होती थी. वे एक छोटे से खेत में जैविक खेती करते थे और उन्हें खेती में विशेश रूची थी रामू की कहानी उस समय से शुरू होती है जब उनके पास बहुत ही कम सामगरी थी लेकिन उन्की मेहनती, मेहनत और आत्म विश्वास की वजह से वे किसानी में सफलता पाने के लिए कठिनाईयों का सामना करते गए वे सिर्फ जैविक खेती की तरफ ध्यान केंद्रित करते और खेत में उर्वरकों के बजाए उर्वरक की जगह खेत में खाद प्रदान करते थे अपनी महनत और समरपन से रामू की खेती धीरे धीरे फलने लगी उनकी पैदावार बढ़ती गई और उनकी मुनाफा कमाने की क्षमता में भी व्रिध्धि हुई वे अपनी उतपादों को स्थानिय बाजार में बेचते और इससे उनकी आर्थिक स्थिती में सुधार होने ल और हमेशा आगे बढ़ने का प्रयास किया उनकी कहानी गाव के लोगों के लिए प्रेरणा स्त्रोध बनी और उन्होंने दिखाया कि छोटे सपनों को हकीकत में बदलने का सबसे महत्वपूर्ण कदम है महनत और संगर्ष इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि सफलता पाने के लिए धैर्य और परिश्रम अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं चाहे आप किसी भी क्षेत्र में हों रामू की तरह हमें भी अपने लक्षों के प्रती पक्षपात नहीं करना चाहिए और निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए चाहे समस्याएं कितनी भी कठिन क्यों करना हो